हिंगणघाट विधानसभा मतदार क्षेत्र के रास्ते और पुल निर्मित विकास कार्य प्रगति पथ पर दिख रहा है, लेकिन बेरोजगारी तथा विद्यार्थियों के शैक्षणिक जरूरी महत्व के व्यावसायिक संस्थान निर्मिता में पीछे दिखाई दे रहे हैं। हिंगणघाट तालुका में बड़े गाजे बाजे के साथ टेक्सटाइल पार्क की निर्मित की गई, लेकिन यहां पर भी स्थानिक लोगों को तरजीह नहीं दी गई है। यहां हमेशा की तरह पारंपरिक उम्मीदवार को भर्ती कराया गया है। हिंगणघाट तालुका में शासन का उपजिला रुग्णालय कार्यरत है, लेकिन वहां डॉक्टर सहित कर्मचारियों की कमी है। इस वजह से आरोग्य सेवा भी हिंगणघाट विधानसभा क्षेत्र में पिछड़ी दिखाई दे रही है। यह रुग्णालय को जिला रुग्णालय का दर्जा मांग करने पर भी अब तक नहीं मिला है। लोक प्रतिनिधि ने इस रुग्णालय को जिला रुग्णालय का दर्जा मिलने की बात की थी। केंद्र तथा राज्य में भाजपा सरकार होते हुए भी नागरिक के जीवन से संबंधित महत्व के प्रश्न की ओर अनदेखी करके रास्ते और पुल निर्मित करने में यहाँ के लोक प्रतिनिधि मशगूल दिखाई दे रहे हैं। हिंगणघाट में वैद्यकीय महाविद्यालय निर्मित का मुद्दा कई बार चर्चा में आया, लेकिन लोक प्रतिनिधि ने इस ओर ध्यान नहीं दिया, जिस वजह से ये काम भी अब तक नहीं हो पाया है। बेरोजगारों के लिए रोजगार मिले ऐसा कोई बड़ा प्रकल्प अभी तक हिंगणघाट तालुका में आया नहीं। इतना ही नहीं बल्कि तांत्रिक रोजगार के लिए आवश्यक अभियांत्रिकी महाविद्यालय, फार्मेसी महाविद्यालय ऐसे संस्था को शुरू करने का भी प्रयास नहीं हुआ है। मतदार संघ में विकास मतलब रास्ते व पुल निर्मित, यही विकास का मूल मंत्र है क्या? ये सवाल समझदार नागरिक पूछ रहे हैं। INBCN news के लिए हिंगणघाट से रवि युनोरकर की रिपोर्ट।